तो दोस्तों, आज की इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं Apollo tyre limited share के अबाउट में। दोस्तों, ये शेयर के अंदर बहुत ही अच्छा न्यूज़ निकल कर आ चुका है और आज की सेशन में भी स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छा तेज़ी देखने को मिल चुका है और काफ़ी दिनों से स्टॉक के अंदर इन्वेस्टर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और अभी के लिए दोस्तों स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छा target निकल कर आ चुका है। आगे आने वाले दिनों में स्टॉक के अंदर आपको तेज़ी होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो आज की इसी वीडियो में दोस्तों वो दो न्यूज़ को कवर करेंगे और उसी के साथ टेक्निकली भी देखेंगे स्टॉक के अंदर क्या कुछ हो रहा है। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और उससे पहले अगर ये चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए ताकि हमारे चैनल पर जब भी नए वीडियो बने तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन मिले। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आज की सेशन पर अगर देखोगे तो आज की सेशन पर स्टॉक के अंदर सिक्स परसेंट के ऊपर यहाँ पर तेजी देखने को मिला है। स्टॉक जहाँ पर खुलते ही लगातार स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिला है। छोटा मोटा बीच में यहाँ पर करेक्शन आया है, लेकिन उसके बाद लगातार स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिला है। और उसी के साथ यहाँ पर अगर देखोगे पिछले छः महीने में स्टॉक यहाँ पर गिरावट में देखने को मिलेगा और यहाँ पर स्टॉक के अंदर इसी लेवल पर बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस है। तो इसी लेवल तक तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक आ सकता है शॉर्ट टर्म के लिए। तो आगे यहाँ पर दोस्तों पिवट लेवल की अगर बात करें तो पिवट लेवल को आप देख सकते हो, रेजिस्टेंस का जो लाइन था आज के trading सेशन में ये सारे के सारे रेजिस्टेंस को ये स्टॉक तोड़ चुका है। पहले रेजिस्टेंस देख सकते हो उसको तो आसानी से तोड़ चुका है और फिर उसके बाद दूसरा रेजिस्टेंस देख सकते हो इसको भी आज के सेशन में तोड़ चुका है। पर उसके बाद यहाँ पर रेजिस्टेंस नंबर थ्री की अगर बात करें तो उसके ऊपर भी स्टॉक ने क्लोजिंग किया है। तो कल के सेशन में स्टॉक को गैप अप ओपन होने का बहुत ही हाई चांसेस है और स्टॉक यहाँ पर आगे जाने के लिए स्टॉक को गैप अप ओपन होना ही बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस है, उस तो उसको भी आगे टेक्निकली भी दिखाएंगे। तो सपोर्ट की अगर बात करें दोस्तों, सपोर्ट यहाँ पर काफ़ी नीचे देखने को मिलेगा। और यहाँ पर वॉल्यूम की अगर बात करें तो वॉल्यूम भी देख सकते हो आज के trading सेशन में वॉल्यूम बहुत ही हाई क्रिएट हुआ है और आज के सेशन में यहाँ पर 73 लाख का वॉल्यूम क्रिएट हुआ है, यानी कि यहाँ पर लगभग डबल वॉल्यूम क्रिएट हो चुका है आज के trading सेशन पर। और ऐसे में यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज की अगर बात करें तो बीएसई पर स्टॉक यहाँ पर जितना क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है इसमें से 43% की डिलीवरी परसेंटेज है। और उसी के साथ एनएसई पर अगर देखें तो एनएसई पर यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिविटी है, क्योंकि यहाँ पर जितना भी क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है उसके सामने सिर्फ 22% की डिलीवरी परसेंटेज है। तो यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिविटी है, लेकिन दोस्तों फिर भी कल के सेशन में स्टॉक के अंदर तेजी होता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छा न्यूज़ निकल कर आ चुका है, बहुत ही अच्छा target निकल कर आ चुका है ब्रोकर हाउसेस की तरफ से। तो यहाँ पर अगर पहले target की बात करें तो यहाँ पर पहले देख सकते हो प्रभुदास से Leeladhar C G ten to twenty percent gain for top tyre stock. तो इन्होंने कुछ चुनिंदा टायर स्टॉक के अंदर 10 से 20 परसेंट का गेन देखने को मिल सकता है, ऐसा target दिया है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो इन्होंने Apollo टायर और बालकृष्णा इंडस्ट्री और उसी के साथ एमआरएफ को भी शामिल किया है, जिनके अंदर आगे आने वाले दिनों में 10 से लेकर 20 परसेंट तक तेजी देखने को मिल सकता है। और Apollo टायर की अगर बात करें तो Apollo टायर का आप देख सकते हो इन्होंने target दिया है 230 का, जिसका स्टॉप लॉस रखा है 187। और यहाँ पर दूसरे न्यूज़ की अगर बात करें तो यहाँ पर दोस्तों शेरखान ब्रोकर ने इन्होंने 245 का target दिया है, जो कि जो दोनों न्यूज़ है आज की trading सेशन में देखने को मिला था, जिसके बाद स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छा तेजी भी देखने को मिला और ये रेटिंग एजेंसियाँ बहुत ही अच्छा target दिए हैं। एक ने दी है 230 का और एक ने दी है 245 का। इनको छोड़िए दोस्तों, अगर ये स्टॉक 220 का भी तेजी लगाया फिर भी आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो और ऐसे में दोस्तों टेक्निकली अगर बात करें तो टेक्निकली आप देख सकते हो डेली कैंडल पर स्टॉक ने इसी रेंज से बहुत ही ज़्यादा रेजिस्टेंस लिया है। कितने बार यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया है आप देख सकते हो। स्टॉक कंटिन्यूसली यहाँ पर नीचे आ रहा था, फिर यहाँ पर एक बटन बनाया, फिर उसके बाद जो तेज़ी हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल यानी कि 204 से लेकर 205 के बीच में यहाँ पर तीन बार रेजिस्टेंस ले चुका है। और आज की सेशन में जैसा वॉल्यूम क्रिएट हुआ है और यहाँ पर जैसा कैंडल फॉर्मेशन हुआ है, कल की सेशन में स्टॉक के अंदर स्टॉक को गैप अप ओपन होना बहुत ही हाई चांसेस है और स्टॉक इसी रेंज को ब्रेकआउट देने के लिए स्टॉक को गैप अप ओपन होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसके चलते स्टॉक इसी रेंज को अगर ब्रेकआउट दे देता है तो फिर आपको आगे चलकर बहुत ही अच्छा target देता हुआ देखने को मिल सकता है। और ऐसे में यहाँ पर अगर देखोगे स्टॉक किसी लिए रेजिस्टेंस ले रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस है। पहले इसी प्राइस पर जो सपोर्ट था तो आपको पता ही होगा स्टॉक नीचे आने पर इस जो लाइन है यानी कि सपोर्ट का लाइन है यहाँ पर रेजिस्टेंस की तरह काम करती है। इसके चलते दोस्तों यहाँ पर स्टॉक के अंदर बार बार रेजिस्टेंस लेता हुआ देखने को मिल रहा है। और रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए दोस्तों स्टॉक के अंदर बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम के साथ साथ गैप अप ओपन होना बहुत ही भी जरूरी है, जिसके लिए आगे चलकर स्टॉक आपको बुलिश होता हुआ देखने को मिल सकता है। इसलिए दोस्तों कल की सेशन में आप स्टॉक को आप कंसिडर कर सकते हो। अगर स्टॉक गैप अप ओपन होता है फिर उसके बाद कंटिन्यूसली स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिलता है तो फिर स्टॉक के अंदर दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा बुलिश ट्रेंड होता हुआ देखने को मिल सकता है। और इसके लिए जो प्राइस रहेगा 210 का प्राइस रहेगा, उसके बाद स्टॉक के अंदर आपको तेजी होता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन उससे पहले दोस्तों यानी कि 210 के प्राइस से अगर स्टॉक नीचे आता है तो फिर स्टॉक के अंदर वापस से गिरावट होता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि बार बार दोस्तों मैं आपको यही कह रहा हूँ यहाँ पर बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करने के लिए बहुत ही हाई वॉल्यूम चाहिए। तो दोस्तों फिर जाकर स्टॉक इसी रेंज को ब्रेकआउट दे सकता है, नहीं तो दोस्तों फिर ये स्टॉक नीचे आ सकता है। चाहे कितने भी स्टॉक के अंदर रेटिंग एजेंसियाँ बड़े बड़े target दे दें फिर भी स्टॉक नीचे आ सकता है, क्योंकि टेक्निकली यहाँ पर बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस है। तो दोस्तों जो भी हो, अगर इस स्टॉक के अंदर आप कंसिडर करना चाहते हो तो फिर इस स्टॉक के अंदर आप कंसिडर कर सकते हो। इस स्टॉक में बहुत ही अच्छा swingtrade हो सकता है, जो कि 210 के बाद इस स्टॉक के अंदर आपको बहुत ही अच्छा तेजी पकड़ता हुआ देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ आपके educational पर्पजेस के लिए थे और इस स्टॉक के अंदर कोई भी खरीदारी करने से पहले आप भी अपने तरफ से अच्छे से एनालिसिस करिएगा और आपके financial adviser से कंसल्ट करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।